નમસ્કાર મિત્રો. ધોરણ સાત, વિષય હિન્દીની અંદર આજે પેલું કાવ્ય છે આપણે પૂર્ણ કરી લીધું છે. બેટી, હવે પેલા કાવ્યનો આપણે અભ્યાસ જોઈ લઈએ. તો પેલા કાવ્યના અભ્યાસની અંદર મૌખિક પ્રશ્નોના ઉત્તર છે. નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે મૌખિક ઉત્તર દીજીએ. કાવ્ય પ્રમાણે તમારે લખવાના છે. એમના પછી નિમ્નલિખિત શબ્દોं को उदाहरण के अनुसार उचित क्रम में रखकर अर्थपूर्ण वाक्य बनाए। जैसे कि पेड़, भारत का, की है, मूलत, नीम, धरती। यानी उनको शब्दों को उचित क्रम में रखकर अर्थपूर्ण वाक्य बनना चाहिए। तो पहला वाक्य हम बना रहे हैं, नीम मूलतः भारत की धरती का पेड़ है। नीम मूलतः भारत की धरती का पेड़ है। उसके बाद दूसरे वाक्य हम डायरेक्ट बना रहे हैं, दांतों के लिए नीम की दातुन श्रेष्ठ होती है। दांतों के लिए नीम की दातुन श्रेष्ठ होती है। उसके बाद तीसरा वाक्य है, दिया जलाकर आंगन में रख दिया। दिया जलाकर आंगन में रख दिया। हम डायरेक्ट ही वाक्यों को उचित पूर्ण अर्थ क्रम में अर्थपूर्ण वाक्य बना रहे हैं। उसके बाद का है चौथा वाक्य, हमें खाने में अधीरता नहीं दिखानी चाहिए। हमें खाने में अधीरता नहीं दिखानी चाहिए। उसके बाद का वाक्य है, हमारे व्यवहार में विनम्रता भी होनी चाहिए। हमारे व्यवहार में विनम्रता भी होनी चाहिए। उसके बाद का स्वाध्याय का प्रश्न है, बेटी सहारा बनने के लिए क्या क्या करेगी? तो बेटी सहारा बनने के लिए उसका उत्तर है आंसर, बेटी सहारा बनने के लिए पढ़ लिख कर आगे बढ़ेगी, वह अपने पैरों पर खड़ी होगी। इस तरह सहारा बनने के पहले बेटी अपने को सहारा देने लायक बनाएगी। उसके बाद का प्रश्न है, बेटी दुनिया को कैसे समझना चाहती है? तो बेटी आंसर है उसका, बेटी मेहनत कर पढ़ाई करेगी और अपनी बुद्धि का विकास करेगी। वह लोगों के कार्यों और व्यवहारों को देखेगी। इस तरह बेटी दुनिया को समझना चाहती है। उसके बाद का प्रश्न तीसरा देखेंगे, बेटी तितली बनकर क्या करना चाहती है? उसका आंसर है, उत्तर है, बेटी तितली बनकर बागों में घूमेगी और हवा को चूमेगी। वह मस्त होकर नाचेगी और गाएगी। इसी तरह तितली बनकर बेटी जीवन की स्वतंत्रता का आनंद लेना चाहती है। उसके बाद का प्रश्न है, चौथा प्रश्न, बेटी की क्या क्या तमन्नाएँ है? तो उसका उत्तर है, बेटी तारा बनना चाहती है, वह धरती पर चाँद की तरह चमकना चाहती है, उसकी इच्छा दुनिया रूपी बाग में खिलाने वाला फूल बनने की है, वह तितली बनकर हवा को चूमना चाहती है। इस तरह बेटी के दिल में कई तरह की तमन्नाएँ है। उसके बाद भावार्थ देखेंगे। निम्नलिखित काव्य पंक्तियों का भावार्थ लिखिए। जो दो काव्य पंक्ति है उसका भावार्थ हम देख लेते हैं। पहली काव्य पंक्ति है, गगन पे चमके चंदा मैं धरती पे चमकूँगी, धरती पर चमकूँगी मैं उजियारा करूँगी। उसका भावार्थ इस तरह है, जिस तरह आकाश में चाँद चमकता है उसी तरह मैं धरती पर चमकूँगी और चारों ओर अपना प्रकाश फैलाऊँगी, चारों ओर मेरा यश फैलेगा। उसके बाद दूसरी काव्य पंक्ति है, पढ़ूँगी लिखूँगी मैं मेहनत करूँगी, अपने पाँव चलकर मैं दुनिया को देखूँगी, दुनिया को देखूँगी मैं दुनिया को समझूँगी। उसका भावार्थ इस प्रकार है, मैं पढ़ूँगी लिखूँगी और मेहनत कर आगे बढ़ूँगी, मैं आत्मनिर्भर बनूँगी, पढ़ लिख कर मैं दुनिया के व्यवहारों को देखूँगी और समझूँगी। उसके बाद है प्रश्न नंबर तीसरा है, उदाहरण के अनुसार विलोम शब्द का प्रयोग कीजिए। विलोम यानी विरुद्धार्थी शब्द। तो पहला एक उदाहरण दिया हुआ है हम हमको, वाक्य प्रयोग है सफल का असफल। वाक्य प्रयोग है तेनसिंह एवरेस्ट पर पहुँचने में सफल हुए। दूसरा उसका विलोम शब्द का प्रयोग किया है, कई बार मेहनत करने पर भी आदमी असफल होता है। अब शब्द अलग अलग दिया है, जैसे कि आकाश, उजियारा, इधर, भलाई और पाना। तो उसका अलग अलग हम देखते हैं। आकाश का विलोम शब्द है धरती और वाक्य प्रयोग है देखते ही देखते विमान आकाश में पहुँच गया। उसके बाद का दूसरा वाक्य है यात्री सुरक्षित रूप से धरती पर उतर आए। दूसरा शब्द है उजियारा, उसका वाक्य प्रयोग पहला है सुबह उजियारा होते ही हम काम में लग गए। उसका जो विलंब विलोम शब्द का वाक्य प्रयोग है शाम को अंधियारा होते ही हम घर लौट आए। उसके बाद तीसरा शब्द है इधर, इधर का विलोम शब्द बनेगा उधर। वाक्य प्रयोग है आप इधर बैठिए। उसके विलोम शब्द का वाक्य बनेगा वे उधर बैठेंगे। उसके बाद है चौथा शब्द भलाई, भलाई का विलोम शब्द बनेगा बुराई। उसका वाक्य प्रयोग इस तरह बनेगा संत सबके साथ भलाई करते हैं।
और विलोम शब्द भलाई का बुराई, उसका वाक्य प्रयोग इस प्रकार बनेगा, दुष्ट दुष्टों को दूसरों की बुराई करने में मजा आता है। उसके बाद लास्ट का पांचवा है पाना। पाना का विलोम शब्द है खोना। उसका वाक्य प्रयोग बनेगा, सफलता पाना सबको अच्छा लगता है। उसके बाद उसका विलोम शब्द खोना का इस प्रकार बनेगा वाक्य प्रयोग, कभी कभी जो अच्छा लगता है उसी को खोना पड़ता है। उसके बाद है उदाहरण के अनुसार वचन परिवर्तन करके वाक्य में प्रयोग कीजिए। तो उदाहरण है घोड़ा, उसका वचन परिवर्तन है घोड़े। तो वाक्य प्रयोग किया है घोड़ा दौड़ रहा है, तो उसका वचन परिवर्तन एक वचन का बहुवचन, घोड़े दौड़ रहे हैं। उसके बाद का शब्द है मैं, बच्चे, खिलौना और खेत। तो मैं का वचन परिवर्तन होगा हम, और उसका वाक्य प्रयोग होगा मैं पढ़ रहा हूँ, और दूसरा वाक्य प्रयोग हम पढ़ रहे हैं। दूसरा शब्द है बच्चे, बच्चे का वचन परिवर्तन होगा बच्चा, और वाक्य प्रयोग होगा बच्चे खेल रहे हैं। दूसरा बच्चा खेल रहा है। उसके बाद तीसरा शब्द है खिलौना, खिलौना का वचन परिवर्तन होगा खिलौने, वाक्य प्रयोग होगा खिलौना सुंदर है। उसके बाद का दूसरा वाक्य प्रयोग है खिलौने सुंदर है। चौथा शब्द है खेत, खेत का खेत ही रहेगा, वाक्य प्रयोग है खेत हरा भरा है, और दूसरा वाक्य प्रयोग है खेत हरे भरे है। उसके बाद भाषा सजता है, निम्नलिखित शब्दों को पढ़िए। कैसा साहसी बालिका थी, बगीचे में सुंदर फूल खिले हैं। ये सब भाषा सजता है। भारत ने श्रीलंका को तीन विकेट से हराया। बाल्टी में थोड़ा सा पानी है, वह आदमी जा रहा है। उपर्युक्त वाक्यों में रेखांकित शब्द यानी नीचे जो अंडरलाइन किया है वो शब्द साहसी, सुंदर, तीन, थोड़ा सा और वह संज्ञा की विशेषता बताते हैं। संज्ञा यानी नाम, तो जो शब्द संज्ञा की विशेषता बताता है उसे क्या कहते हैं? विशेषण। तो ये सब वाक्यों में विशेषण है। जैसे कि निम्नलिखित वाक्यों को पढ़िए। हमारे देश में ईमानदार लोग ज़्यादा है। मुंबई जाने के लिए लंबा रास्ता तय करना पड़ता है। कौवे का रंग काला होता है। खरगोश का शरीर मुलायम होता है। शरीर के साथ मन स्वस्थ रखना जरूरी है। भारतीय संस्कृति विश्व में प्रसिद्ध है। पानी गंधहीन होता है। पूर्व दिशा में सूर्योदय होता है। अब जो जो अंडरलाइन ये सब आठ वाक्य में है, ईमानदार, लंबा, काला, मुलायम, स्वस्थ, भारतीय, गंधहीन और पूर्व, तो ये शब्द है जिस शब्द संज्ञा के गुण, दोष, आकार, रंग, रूप, स्पर्श, दशा, अवस्था, स्थान, देश, काल, स्वाद, गंध और दिशा का बोध होता है, उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। तो ये सब जो है वो <coughs> गुणवाचक विशेषण कहते हैं। अब हम देखेंगे निम्नलिखित वाक्यों में से गुणवाचक विशेषण छांटकर कोष्टक में लिखिए। गुणवाचक विशेषण छांट कर यानी अलग करके। तो पहला वाक्य है, वरदराज चतुर बालक था। तो उसका जो विशेषण है चतुर। उसके बाद दूसरा है, फूल बाजार में पीले गुलाब मिलते हैं। तो उसका विशेषण है, गुणवाचक विशेषण है पीले। उसके बाद है, मिर्च का स्वाद तीखा होता है, उसका गुणवाचक विशेषण है तीखा। उसके बाद चौथा वाक्य है, शहरों में पंजाबी खाना मिलता है, उसका गुणवाचक विशेषण है पंजाबी। उसके बाद पांचवा वाक्य है, सफ़ेद कपड़ों में दाग तुरंत दिखाई देता है, उसका गुणवाचक विशेषण है सफ़ेद। तो अब आपने ये सब जान लिया गुणवाचक विशेषण के बारे में। गुणवाचक विशेषण संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की निम्नलिखित विशेषताओं का भी बोध कराता है। ये भी आप कोष्टक में जो जो लिख लिखा है, आकार, रंग, रूप, स्पर्श, दशा, अवस्था, स्थान, देश, काल, स्वाद, गंध, दिशा, उसका पूरी तरीके से विवरण दिया है, उसको भी आप थोड़ा ध्यान में रख लीजिएगा। उसके बाद का है, निम्नलिखित वाक्यों को पढ़िए। प्रयाग तीन नदियों का संगम स्थान है। आज केवल आधा लीटर दूध चाहिए। गौरव तीसरी कक्षा में पढ़ता है। सचिन वनडे में दोहरा शतक लगा चुके हैं। हमारे देश की चारों दिशा रक्षित है। अभी आप ये सब वाक्यों में देख चुके हैं कि तीन, आधा, तीसरी, दोहरा, चारों ये सब में अंडरलाइन है, उसके नीचे लाइन की गई हुई। तो जिस शब्द से वस्तु की निश्चित संख्या का बोध होता है उसे निश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। दूसरा विशेषण है निश्चित संख्यावाचक विशेषण। पहला विशेषण हमने पढ़ा गुणवाचक विशेषण, अब ये दूसरा विशेषण है निश्चित संख्यावाचक विशेषण। उसके बाद हम देखेंगे निम्नलिखित वाक्यों को पढ़िए। कई लोग नर्मदा की परिक्रमा करते हैं।
कुछ लड़कों ने पर्यावरण बचाने का बीड़ा उठाया, ज़्यादा लोग बैठने से नाव उलट गई। अब ये तीन जो वाक्य है इसमें कई, कुछ और ज़्यादा ये शब्द के नीचे अंडरलाइन है। मतलब जिस शब्द से वस्तु की निश्चित संख्या का बोध न होता हो उसे अनिश्चित वाचक विशेषण कहते हैं। ऊपर शब्दों में हमें देखा निश्चित संख्यावाचक विशेषण, अब कहीं कुछ और ज़्यादा उसे कुछ निश्चित नहीं होता, इसीलिए उसको अनिश्चित वाचक वाचक विशेषण कहते हैं। इसका भी है इतना जानिए, पूर्णांक बोधक है, निश्चित संख्यावाचक विशेषण के कुछ अन्य भेद है। पूर्णांक बोधक है, अपूर्णांक बोधक है, क्रमवाचक है, आवृत्तिवाचक है और समूहवाचक है। अब उसका हम उदाहरण छांट कर अलग अलग जो है उसको हम डिफाइन करेंगे, देखेंगे। निम्नलिखित शब्दों में से निश्चित वाचक और अनिश्चित वाचक विशेषण को छांटकर वाक्यों में प्रयोग कीजिए। यानी जो शब्द दिया हुआ है उसमें निश्चित वाचक और अनिश्चित वाचक दोनों दिया हुआ है, तो उसको छांट कर यानी अलग अलग करके वाक्य में उसका प्रयोग करना है। तो निश्चित वाचक यानी संख्यावाचक विशेषण, निश्चित संख्यावाचक विशेषण, इसमें आता है पचास, उसके बाद है ढाई, उसके बाद चौगुना, उसके बाद चौथा, उसके बाद चारों। तो ये सब है निश्चित संख्यावाचक विशेषण। उसके बाद हम देखेंगे अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण, उसको हम डिफाइन करेंगे, उसको अलग सूची बनाएंगे। अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण में कई, थोड़ा, बहुत, कुछ और ज़्यादा। तो अब हमने निश्चित और अनिश्चित वाचक संख्यावाचक विशेषण को छांट कर यानी अलग करके उसको सूची बनाई है। बस अभी ये सब इतना ही है स्वाध्याय में। तो आप बार बार इस वीडियो को देख के जितना हमने विशेषण अलग अलग पढ़ा है उसका वाक्य में प्रयोग पढ़ा है, विशेषण और वाक्य में प्रयोग और वचन परिवर्तन, विलोम यानी विरुद्धार्थी शब्द, काव्य पंक्तियों का भावार्थ और प्रश्नों का उत्तर, ये सब हमने इस वीडियो में पढ़ा। आप बार बार इस वीडियो को ध्यान से देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा और आप अपनी नोटबुक में एक बार अच्छी तरीके से लिख लीजिएगा। Thank you, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।